अट्ठाईस जून की श्रोतावासियों का स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि ईश्वरीय विधान को समझ विधि से सिद्धि प्राप्त करने वाले फर्स्ट डिवीजन के अधिकारी बाबा। तो परमात्मा का विधान क्या है, उनके अनुसार हमें चलना है। एक कदम की हिम्मत तो पदम कदमों की मदद। एक कदम से हम अगर अगर हिम्मत करते हैं, वो कदम हो गए हमारे संकल्प। कोई फिजिकल कदम की बात नहीं हो रही यहाँ पर। एक कदम की हिम्मत तो पदम कदमों की मदद। ड्रामा में इस विधान की विधि नूदी हुई है। अगर यह विधि विधान में नहीं होती तो सभी विश्व के पहले राजा बन जाते। क्योंकि जो हिम्मत दिखाता है, जो जील एंथुजियाज्म दिखाता है, जो क्वेश्चन कम करता है, परमात्मा में विश्वास रख करके आगे बढ़ता है, ड्रामा में विश्वास, अपनी किस्मत पर विश्वास, उमंग उत्साह तो रखते हुए आगे बढ़ता है, वो आत्मा परमात्मा की मदद पा लेता है। और जो सोचते रह जाते हैं या जो औरों को देखते रह जाते हैं या औरों की कंप्लेन करते रह जाते हैं या औरों को गिराने की कोशिश में लगे रहते हैं, उसका तो आपको पता ही क्या होता है। तो परमात्मा कहते हैं नंबरवार बनने का विधान इस विधि के कारण ही बनता है। नंबरवार बनने का विधान इस विधि के कारण ही बनता है। तो जितना चाहे हिम्मत रखो और मदद लो, चाहे सरेंडर हो चाहे प्रवृत्ति वाले हो, चाहे सरेंडर हो मतलब चाहे जो सेंटर में रहने वाले हो, चाहे प्रवृत्ति वाले हों, चाहे जो घर बाहर संभालते हुए घर बाहर में रहने वाले हों और अपने घर को ही परमात्मा का घर मान करके चल रहे हों। अधिकार समान है, मतलब दोनों प्रकार की आत्मा को अधिकार समान मिला हुआ है। जो भी हिम्मत दिखाएगा वो आगे बढ़ेगा। लेकिन विधि से सिद्धि है। लेकिन जो रूल्स हैं, जो रूल्स तो हैं ही हैं, जो विधि है परमात्मा ने बताई हुई है, चाल चलन, चेहरा, सोच, बोल, कर्म, संकल्प, है ना, तन मन धन से सेवा, ये सब कुछ दोनों तरफ से होती है। इस ईश्वरीय विधान को समझ अलबेलेपन की लीला को समाप्त करो तो फर्स्ट डिवीजन का अधिकार मिल जाएगा। इस ईश्वरीय विधान को समझ अलबेलेपन हो जाएगा, कर लेंगे, देख लेंगे, किस्मत होगा तो, की लीला को समाप्त करो तो फर्स्ट डिवीजन का अधिकार मिल जाएगा। omshanti.